फ्रेंड्स, मैं नरेश चौकसे आपके अपने यूट्यूब Weld Tech चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रिक resistancewelding के एक और टाइप के बारे में, जो कि है projection welding. Projection welding mostly use होने वाली इलेक्ट्रिक resistancewelding है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, अपने वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आज हम क्या-क्या जानने वाले हैं projection welding के बारे में। तो आज हम जानेंगे what is projection welding, procedure, types of projections used, applications, advantages, disadvantages and factors which affect projection welding. तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं एक एक पॉइंट्स के बारे में। तो पहले हम जानेंगे what is projection welding. Projection welding क्या होती है। Projection welding electric resistancewelding का ही एक टाइप होता है। इसमें इलेक्ट्रोड में हीट जनरेट होती है इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस की वजह से ऑन वर्कपीस प्रेशर के साथ, और welding परफॉर्म की जाती है प्रोजेक्टेड पॉइंट्स पर। मीन्स इसमें projections रखे जाते हैं, अ, बेस मटेरियल और वर्कपीस के बीच में, जिसको एम्बोस किया जाता है। projectionwelding भी कुछ स्पॉट welding की तरह होती है, बस इन दोनों में एक ही डिफरेंस होता है, इसमें projections का यूज़ किया जाता है welding परफॉर्म करने के लिए। चलिए फ्रेंड्स, मैंने आगे एक स्नैप अटैच किया हुआ है इसको, अ, projectionwelding को दिखाने के लिए। देखिए, पहले मैं बिफोर welding दिया हुआ है, यहाँ पे projections यूज़ किए हैं दोनों वर्क पीस के बीच में। ये ऊपर दो इलेक्ट्रोड्स लगे हैं, फ्लैट इलेक्ट्रोड्स, जहाँ से फोर्स हम अप्लाई करेंगे। ये दोनों आपको जो कर्व शेप में दिख रहे हैं स्फेरिकल टाइप के, ये दोनों हमारे projections हैं। नेक्स्ट जब हम आफ्टर welding वाले में देखेंगे तो ये projections वेल्ड नगेट जनरेट कर दिया जब हमने इलेक्ट्रोड्स पर फोर्स अप्लाई किया था उस टाइम पर, और ये हमारे प्रोडक्ट है, में बेस मटेरियल्स हैं। चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, जिस जो कि है procedures, procedures of electric resistancewelding. अब इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले वर्क पीस को इलेक्ट्रोड के बीच में प्लेस करते हैं, फिर इसमें projections एम्बोस कर, करें, करते हैं वर्क पीस के बीच में। मीन्स जैसे लास्ट स्लाइड में मैंने बताया था projections के बारे में। फिर इसमें इलेक्ट्रोड्स के थ्रू प्रेशर अप्लाई किया जाता है और करंट पास किया जाता है पावर सोर्स से, जिसकी वजह से हीट फॉर्मेशन होता है वर्क पीस के इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से। इसमें फ्रेंड्स मेनली जो, जो इम्पोज होता है प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन जो वेल्ड नगेट में कन्वर्ट होता है वो मटेरियल के इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से होता है। जो projections हमने एम्बोस किए हैं वो हीट गेन करते हैं और एक्साइट होते हैं, एक्साइट होते हैं। फिर इलेक्ट्रोड से प्रेशर को बढ़ा देते हैं। इस बढ़े हुए प्रेशर की वजह से projections कोलैप्स होता है और वेल्ड नगेट जनरेट करता है। इस टेक्निक से क्लियर welding मिलती है, क्लियर मीन्स, uh, अनकंटेमिनेटेड welding मिलती है। यहाँ पर नोट करने वाली बात यह है कि इसमें इस टेक्निक में जो हीट जनरेट हो रहा है वो वर्क पीस के इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से हो रहा है, ना कि आर्क, आर्क की वजह से, जो इलेक्ट्रिक करंट की वजह से आर्क जनरेट होता है उसकी वजह से नहीं, इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से हो रहा है। चलिए फ्रेंड्स, इस, इस स्लाइड में मैंने यहाँ पे, अ, procedure का एक स्नैप अटैच किया हुआ है जो गूगल से लिए हुए हैं सारे स्नैप्स। देखिए पहले फ़ोटो में हम देखते हैं, पहले, अ, फिगर में तो यहाँ पे एक प्रोजेक्शन रखा हुआ है जो कोनिकल टाइप का है। ये दोनों रेड जो हमारे इलेक्ट्रोड है, ऊपर और नीचे दोनों तरफ से वर्क अप्लाई होता है। फिर यहाँ पे है, फिर सेकंड, फिर थर्ड, ऐसे ही तीनों में देखिए प्रोसीजर्स दिखेगा आपको।
चलिए फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और उसमें बात करते हैं projections के बारे में, किस किस टाइप के projections यूज़ होते हैं। अगर आप देखना चाहें इनका फ़ोटो तो आप लास्ट वाले में देखेंगे, पहले वाले में कोनिकल है, दूसरे वाले में स्फेरिकल और थर्ड वाले में बटन टाइप है। मीन्स ये तीन टाइप के projections हैं जो कि हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे मैंने बताया इमेज में, यहाँ पे तीन टाइप के projections मेंशन किए हैं, बटन, कोन और स्फेरिकल। तो चलिए अब इनको एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करते हैं बटन टाइप की। ये मोस्टली, ये इस टाइप का projection mostly point five M M से लेकर one point M thick material के लिए यूज़ किए जाते हैं और कोन टाइप में वन पॉइंट नाइन से लेकर एम एम से लेकर फोर एम एम थिक मटेरियल के लिए यूज़ किए जाते हैं। और वहीं जो थर्ड टाइप है स्फेरिकल, वो चार एम एम से ऊपर जो भी मटेरियल रहेगा उसके लिए हम welding में यूज़ करते हैं वेल्ड नगेट जनरेट करने के लिए। चलिए फ्रेंड्स, अब इसकी application की बात कर लेते हैं। Application of electrical resistancewelding. It is use automobile industry, automobile industry में यूज़ होता है ये। शिप बिल्डिंग और रेफ्रिजरेशन इंडस्ट्री में यूज़ होता है। फ़ैन कवर और होलो मेटल डोर्स के लिए बनाने में काम में आता है, फैब्रिकेशन करने में काम में आता है। This welding technique is use for compressor parts fabrication, means compressor part के फैब्रिकेशन में भी काम में आता है। और एक एक स्पेशल इसका application है जो डायमंड सेगमेंट welding में भी इसका यूज़ किया जाता है। ये रेयर टाइप का रहता है लेकिन इसमें भी इसको यूज़ किया जाता है। चलिए अब इसके एडवांटेजेस देखते हैं। इससे मास प्रोडक्शन और स्पीडी welding हमको मिलती है, अचीव करते हैं हम। लेस इलेक्ट्रिक करंट होता है देन स्पॉट welding, क्योंकि यहाँ पे हम लोग मटेरियल के इंटरनल रेजिस्टेंस से welding कर रहे हैं, ना कि इलेक्ट्रिक करंट से, इसलिए स्पॉट welding से इसमें कम है, कम इलेक्ट्रिक करंट की रिक्वायरमेंट रहती है। Large number of welds are perform at a single time, means हम ज़्यादा नंबर वेल्ड जॉइंट्स प्रिपेयर कर सकते हैं एक ही टाइम पर। Longer electrode life as compare to spot welding. Spot welding इस ये इलेक्ट्रोड की लाइफ इसलिए इसमें ज़्यादा होती है क्योंकि यहाँ पे हीट कम जनरेट होता है इलेक्ट्रिक सप्लाई से। जो भी हीट जनरेट होता है वो मटेरियल के इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से होता है, इसलिए इसमें इलेक्ट्रोड की लाइफ भी ज़्यादा होती है स्पॉट welding के कंपेरेटिव। इसमें रस्टी ऑयल और कोटेड सरफेस को भी, सरफेसेस मटेरियल को भी वेल्ड किया जा सकता है और हायर थिकनेस मटेरियल को भी हम इससे, इसके थ्रू वेल्ड किया जा सकता है। चलिए फ्रेंड्स, अब इसके disadvantages देख लेते हैं। This material, this technique is not able to weld few types of copper and brass. कुछ टाइप के कॉपर और ब्रास को हम इस टेक्निक से वेल्ड नहीं कर सकते हैं, जो कि इसका मेजर disadvantage है। इसमें स्किल्ड वेल्डर ऑपरेटर यूज़ किया जाता है, मतलब स्किल्ड होना चाहिए जो भी हमारा मशीन ऑपरेट करने वाला है, क्योंकि मशीन और इक्विपमेंट्स कॉस्टलियर होते हैं। Projections may not be form in thin worksheet, मतलब थिन वर्कशीट के लिए, वर्क पीसेस के लिए ज़्यादा यूज़ नहीं किया जा सकता। मीन्स पॉइंट एट से जो भी थिकनेस कम रहेगी उसके लिए हम यूज़ नहीं कर सकते हैं इसको। Composition of work piece restriction in this technique. Composition of work piece means कुछ ऐसे वर्क पीसेस होते हैं जिसका कंपोजिशन इस टेक्निक को यूज़ करने से हमको ऑब्स्ट्रक्ट करता है। चलिए फ्रेंड्स, अब लास्ट पॉइंट हमारा डिस्कस करते हैं, जो कि factors which affect projection welding, मतलब ऐसे फैक्टर्स जो projection welding को अफेक्ट करते हैं वो क्या क्या है। Cracks in projection field means projection weld means जो हमारा वेल्ड नगेट जनरेट हुआ है उस वेल्ड नगेट में या उसके नियर बाय क्रैक्स जनरेट होना, उसके क्या क्या फैक्टर्स वो बात करते हैं।
सबसे पहला तो वर्क पीस, हमारा वर्क पीस किस टाइप का है, हम जो उसके लिए टूल्स यूज़ कर रहे हैं वो टूल्स या इलेक्ट्रोड, वो पार्ट का सही से अलाइनमेंट किया हुआ है या नहीं किया, या फिर हमने मिस अलाइन करके पार्ट को रख दिया है। प्रोजेक्शन का शेप एंड साइज ऐसा ना हो कि मटेरियल हमारा कम थिक का है और हमने स्फेरिकल टाइप का या फिर कोन टाइप का projections यूज़ कर रहे हो। सेकंड है इसमें स्पैटर और एक्सप्लोजन जनरेशन, मीन्स मटेरियल कई बार एक्सप्लोड या वेल्ड नगेट कई बार एक्सप्लोड एक्सप्लोड होता है, वो किस वजह से होता है देखते हैं। Same projection shape and size, projection किस साइज शेप का है, किस साइज़ का है और उसका बेस मटेरियल क्या है जहाँ पे वो welding जनरेट करना है। बेल्ट का शेड्यूल मीन्स उसमें जो टाइमर होता है वो उस टाइम पे एक्चुएट हो रहा है या नहीं हो रहा, welding करने में कितना टाइम ले रहा है वो, और फोर्स फॉलोअप। चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं। आपको वीडियो, ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब।